अगर आप अपनी मोटापा यानि फैट को कम करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही important वीडियो होने वाली है क्योंकि इसमें आज आप जानने वाले हो एक ऐसी exercise के बारे में जिसे अगर आप रोजाना सरी 5 मिनिट कर लोगे तो कुछी मेहने में आपका फैट घटने लगेगा तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले सुबा में उत्तही आपको फ्रेस होना है फिर उसके बाद आपको एक ग्लास पानी में आधा नीबू को निचोड़ कर उस पानी को अच्छे तरह से मिला कर पी जाना है या फिर आप नीबू पानी के जगा में ग्रिन टी को भी पी सकते हो और ये सब कर लेने के बाद आपको अभी जो एक्सरसाइज को बताने जा रहा हो उसको करना है तो पहला एक्सरसाइज के बारे में जानते हैं वो है बर्फी एक्सरसाइज इस एक्सरसाइज में आपको एक जंप लगाने के साथ साथ पूसप भी लगाना है और इस तरह से आपको लगतार 1-2 मिनट करनी है क्योंकि ये exercise को fat loss के लिए सबसे अच्छा माना जाता है अब दूसरे exercise के बारे में आपको बताते हैं और वो है rock jumping मतलब रसी कुदना fat loss करने के लिए rock jumping यानि कि इस तरह से रसी कुदने वाली exercise को बहुत अच्छा माना जाता है और यह exercise से हमारी body warm up भी होती है और आपको सिर्फ 2-3 मिनट लगतार रसी कुदने वाली exercise को करनी है जिससे आपकी fat को बहुत जल्दी loss करने में मदद करेगी और इस exercise से साथ साथ आपके leg muscle को काफी जोर पड़ती है जिसके कारण से आपके body में testosterone hormone को बढ़ाने में बहुत ज्यादा मदद करती है और testosterone hormone ही हमारी body को सही तरह से बनाती है तो अब तीसरा exercise के बारे में देख रहे हैं वो है pushups pushups एक ऐसी exercise है जिसमें आपके सरीर के body को बनाने के साथ साथ extra fat को बहुत जल्दी कम करने में काफी मदद करती है और इसलिए आपको 30 pushups लगाने की कोसिस करनी है हो सकता है आपसे शुरू के दिनों में 30 pushups नहीं लग पाए तो आपसे जितना हो सकता है उतना ही लगाएं फिर धीरे धीरे इसको बढ़ाने की कोसिस करें अब देखते है exercise no.4 वो है plank इस exercise को करने के time आपको बिल्कुल ऐसे ही रहना है कोई भी तरह का movement नहीं करना है ऐसे ही 1-2 मिनट तक रहने की कोसिस करनी है और इसके कारण body के अंदर एक अलग तरह की heat आने लगती है जो कि fat को burn करती है जिसके कारण से fat जल्दी loss होता है तो ये थे 4 exercise जो आपको रोज करनी है और एक बात का थ्यान रखना है वो है fast food और तेल वाली चीजों से दूर रहना है यानि कि तेल वाली चीजों को ज़्यादा सेवन नहीं करना है और cold water and cold drinks को ना के बराबर ही लेना है जितना हो सके हरी सबजी, सलाद और फल खाएं अगर आप लगातार 30 दिन ये सब कर लेंगे तो आपको अपने आप में effect दिखने लगेगा तो आज के लिए इतना ही और अभी तक वीडियो को like नहीं कियें तो like करें और channel को subscribe नहीं कियें तो subscribe करके bell icon को on कर लें वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद